Hello everyone, welcome to the channel Ravi Study IQ GK and आज के इस वीडियो में मैं कवर करूंगी संपूर्ण 2023 की करंट अफेयर का पार्ट नंबर 20। तो देखिए, जैसा मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं आपको पूरा 2023 यहाँ पर कर, कवर कराऊंगी और इसमें मैं 2400 क्वेश्चन को डिस्कस करने वाली थी। तो उसी सीरीज़ में आज ही होगा पार्ट नंबर 20, जिसमें हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट 100 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। तो बिना देरी करे शुरू कर लेते हैं वीडियो को, जिसका पहला प्रश्न है, दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र जो कि है आपका सियाचिन, यहाँ पर तैनात होने वाली पहली महिला चिकित्सा अधिकारी कौन बनी है? तो देखिए, अगर हम बात करें दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र जो कि है आपका सियाचिन, यहाँ पर तैनात होने वाली पहली महिला चिकित्सा अधिकारी ये बनी है गीतिका कौल। ऑप्शन नंबर जो डी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला चिकित्सा अधिकारी ये बनी है गीतिका कौल। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि अगर कोई भी चीज़ पहली बार होती है तो वो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो देखिए, सियाचिन ग्लेशियर ये हिमालय के पूर्वी काराकोरम रेंज में स्थित है, जो point N J nine eight four two के उत्तर पूर्व में है। यहीं पर भारत और पाकिस्तान के बीच में नियंत्रण रेखा भी समाप्त होती है, ये भी आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, मंगल ग्रह पर रोवर संचालित करने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? तो देखिए, अगर हम बात करें मंगल ग्रह पर रोवर संचालित करने वाली पहली भारतीय महिला, तो ये बनी है doctor, doctor Akshata Krishnamurthy, option number A. तो देखिए, नासा के संचालक वर्तमान में परसिवरेंस रोवर के माध्यम से मंगल ग्रह पर प्राचीन जीवन के संकेत तलाश रहे हैं और चट्टान के नमूने एकत्र कर रहे हैं। और उसी टीम के प्रमुख सदस्यों में से एक है डॉक्टर अक्षता कृष्णमूर्ति, जो रोवर को संचालित करने वाली पहली भारतीय नागरिक हैं। तो ध्यान रहेगा कि पहली भारतीय महिला जो मंगल रोवर मतलब मंगल ग्रह पर जाएंगी तो वो है, या फिर उसके रोवर को संचालित करने वाली, तो ये बनी है डॉक्टर अक्षता कृष्णमूर्ति। अगला क्वेश्चन है आपका, पृथ्वी के मेंटल की जांच करने के लिए किस देश ने ड्रिलिंग जहाज जिसका नाम है मेंगजियांग इसको लॉन्च किया है? तो देखिए, पृथ्वी के मेंटल की जांच करने के लिए जिस देश ने ड्रिलिंग जहाज मेंगजियांग लॉन्च किया है इसका नाम है चाइना। तो ऑप्शन नंबर जो ए है ये आपको यहाँ पर याद रखना है। देखिए, चीन भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण द्वारा 150 अनुसंधान संस्थानों और कंपनियों के सहयोग से विकसित इस जहाज को चीनी भाषा में ड्रीम नाम ये दिया गया है। मेंगजियांग का लक्ष्य क्या है? तो इसका लक्ष्य है पृथ्वी की परत में प्रवेश करना और मेंटल के रहस्यों को समझना, जो इस अज्ञात क्षेत्र में मानवता के उद्घाटन प्रयास को चिन्हित करता है। तो जहाज का नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, मेंगजियांग इसका नाम है, जो कि चीन के द्वारा संचालित है।
अगला क्वेश्चन है आपका, तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो देखिए, अगर हम बात करें तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री तो ये बने हैं रेवंत रेड्डी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ऑप्शन नंबर जो बी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए, तेलंगाना बना था 2014 में और 2014 से जो वहाँ के मुख्यमंत्री रह रहे थे वो कौन थे? वो थे के चंद्रशेखरन राव। तो अभी उनकी जगह पर ये दूसरी बार प्रधानमंत्री बने हैं कौन? मतलब दूसरी दूसरे प्रधानमंत्री सॉरी दूसरे मुख्यमंत्री बने हैं कौन? तेलंगाना के रेवंत रेड्डी। ठीक है, इनकी पार्टी कौन सी है? तो ये कांग्रेस पार्टी ने रेवंत रेड्डी को बनाया है। तेलंगाना की स्थापना जैसे मैंने आपको बताया 2 जून 2014 में हुई थी। राजधानी है इसकी हैदराबाद में और यहाँ की गवर्नर तो ये है तमिलिसाई सौंदरराजन। तो ये भी नाम इम्पॉर्टेंट हो जाता है, ध्यान रहेगा कि 2014 में ये राज्य बना था और इसके दूसरे मुख्यमंत्री बने हैं अब रेवंत रेड्डी और पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो वो थे चंद्रशेखरन राव। अगला क्वेश्चन है आपका, पहली बार फीफा अंडर 17 पुरुष विश्व कप 2023 का खिताब ये किसने जीता है? तो ये जीता है जर्मनी ने। ऑप्शन नंबर ए ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए, जर्मनी ने फाइनल में पेनल्टी पर फ्रांस को हराकर ये खिताब जीता है। आयोजन स्थल की बात करें तो ये था इंडोनेशिया, संस्करण तो ये था 19वां। अगला क्वेश्चन है आपका, वैश्विक प्रौद्योगिकी सम्मेलन 2023 की मेजबानी किस देश ने की है? तो देखिए, अगर हम बात करें वैश्विक प्रौद्योगिकी सम्मेलन 2023 की, तो इसकी मेजबानी की है भारत ने। ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए, वर्ष 2023 में वैश्विक प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन का आठवां संस्करण ये नई दिल्ली में हुआ है और इस सम्मेलन की सह मेजबानी ये विदेश मंत्रालय के नीति नियोजन एवं अनुसंधान प्रभाग और कार्नेगी इंडिया ने की है। थीम है इसकी प्रौद्योगिकी की भूराजनीति यानी कि जियोपॉलिटिक्स ऑफ टेक्नोलॉजी, तो ये आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, राष्ट्रीय प्रदूषण दिवस ये हम कब मनाते हैं? तो देखिए 2023 में जो राष्ट्रीय प्रदूषण दिवस है ये हमने मनाया है कब? दिसंबर 2 को, यानी कि 2 दिसंबर को हम मनाते हैं national pollution day. Option number B आप यहाँ पर याद रखेंगे। अब 2 दिसंबर से आपको कुछ याद आता है तो ये आता है भोपाल गैस ट्रेजेडी जो काफ़ी भयानक थी, तो उसी के उसमें हम लोग इस चीज़ को मनाते हैं, ध्यान रहेगा। नेशनल पोल्यूशन डे मनता है 2 दिसंबर को। अब हर एक डे की ना थीम बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो इसकी थीम थी स्वच्छ और स्वस्थ ग्रह के लिए सतत विकास यानी कि sustainable development for a clean and healthy planet. अगला क्वेश्चन है, किस राज्य को अमृत वृक्ष आंदोलन के लिए 9 गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड प्रमाण पत्र प्राप्त हुए हैं? तो देखिए, अगर हम बात करें अमृत अमृत वृक्ष आंदोलन के लिए 9 गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स तो ये प्राप्त हुए हैं असम को। ऑप्शन नंबर सी ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा।
तो देखिए, अमृत वृक्ष आंदोलन को आधिकारिक तौर पर 8 जून 2023 को शुरू किया गया था, जिसका लक्ष्य है एक करोड़ पौधे लगाकर राज्य में हरित और अधिक टिकाऊ वातावरण को बढ़ावा देना। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2023 यानी कि कॉप 28 में oil and gas decarbonisation charter किस देश ने जारी किया है? तो ये किया है सऊदी अरब ने। ऑप्शन नंबर डी ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए, कॉप 28 के अध्यक्ष रहे डॉक्टर सुल्तान अल जबेर और सऊदी अरब ने आधिकारिक रूप से oil and gas decarbonisation charter को, जिसको हमने ओ जी डी सी लिखा है, ऑयल एंड गैस डीकार्बनाइजेशन, ये चार्टर जारी किया है, जिसका उद्देश्य है जलवायु संबंधी चुनौतियों के प्रभावों को से निपटने में सहयोग करना। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली पनडुब्बी पर्यटन सुविधा किस स्थान पर शुरू की जाएगी? तो पहली पनडुब्बी पर्यटन सुविधा ये इसकी शुरुआत की जाएगी गुजरात में। ऑप्शन नंबर जो बी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए, गुजरात द्वारिका में भारत के पहले पनडुब्बी पर्यटन का अनावरण करेगा और इसका उद्देश्य है बेट द्वारिका के आसपास के मंत्रमुग्ध समुद्री जीवन का पता लगाना, जो द्वारिका शहर के तट पर एक पवित्र द्वीप है जो हिंदू धर्म के भीतर पौराणिक महत्व से भरा हुआ है। अगला क्वेश्चन है, विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस ये हम कब मनाते हैं? तो देखिए, अगर हम बात करें विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस तो ये हम मनाते हैं 2 दिसंबर को। ऑप्शन नंबर सी ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य महिलाओं और बच्चों को कंप्यूटर भाषा समझने में कुशल बनाने के लिए तकनीकी मदद को बढ़ावा देना। अगला क्वेश्चन है आपका, वर्ष 2023 में भारतीय सड़क कांग्रेस का बयासीवां वार्षिक सत्र ये कहाँ पर हुआ है? तो भारतीय सड़क कांग्रेस का बयासीवां वार्षिक सत्र तो ये हुआ है आपका गांधीनगर गुजरात में। ऑप्शन नंबर ए। तो देखिए, भारतीय सड़क कांग्रेस के दौरान सड़क दुर्घटनाओं को रोकने और सड़क निर्माण की नवीन प्रौद्योगिकी पर चर्चा की गई है और भारतीय सड़क कांग्रेस देश में राजमार्ग इंजीनियरों की स्वच्छ सर्वोच्च संस्था है, जिसकी स्थापना हुई थी दिसंबर 1934 में और उद्देश्य है भारत में सड़क विकास करना। अगला क्वेश्चन है आपका, आरबीआई ने किस देश के बैंक के साथ में बॉन्ड क्लियरिंग सेटलमेंट पर समझौता किया है? तो देखिए, अगर हम बात करें आरबीआई की यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की, तो इसने किस देश के बैंक के साथ में बॉन्ड क्लियरिंग सेंटर पर जो है समझौता किया है? तो ये है आपका bank of England. Option number जो बी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। आरबीआई की बात कर लेते हैं, जिसकी फुल फॉर्म होती है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। स्थापना हुई थी 1935 में, लेकिन अधिनियम तो ये था 1934 का। वर्तमान में इसके गवर्नर कौन है? तो ये है शक्तिकांत दास। तो ये भी आप ध्यान रखेंगे, शक्तिकांत दास, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है आपका, इंडिया इंटरनेट गवर्नेंस फोरम 2023, जिसको हमने शॉर्ट में लिखा है आईआईजीएफ, इसका आयोजन कहाँ हुआ है? तो देखिए अगर हम बात करें इंडिया इंटरनेट गवर्नेंस फोरम की, तो इसका आयोजन ये हुआ है नई दिल्ली में, ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए यह फोरम इंटरनेट से संबंधित सार्वजनिक नीति के मुद्दों के बारे में चर्चा करने के लिए विभिन्न हितधारकों के एक मंच के रूप में कार्य करता है। थीम इसकी क्या है? भारत के डिजिटल एजेंडे को समायोजित करते हुए आगे बढ़ना, यानी कि moving forward calibrating Bharat digital agenda. अगला क्वेश्चन है आपका, राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो रिपोर्ट्स यानी कि जो एनसीआरबी की रिपोर्ट आती है 2022 के अनुसार किस राज्य में बाल शोषण यानी कि पॉक्सो के सर्वाधिक मामले दर्ज किए गए हैं? तो ये दर्ज किए गए हैं महाराष्ट्र में, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए इस रिपोर्ट के अनुसार बाल शोषण के सबसे ज़्यादा बीस हज़ार सात सौ बासठ मामले ये महाराष्ट्र में दर्ज किए गए हैं, मध्य प्रदेश में है बीस हज़ार चार सौ पंद्रह और उत्तर प्रदेश में आते हैं अट्ठारह हज़ार छः सौ बयासी। फिर है Forbes Asia heroes of philanthropy सूची में किन भारतीयों को स्थान मिला है? तो इसमें जो स्थान मिला है वो तीन लोगों को, नंदन नील नीलेकणी, के पी सिंह और निखिल कामत। तो उपयुक्त सभी यहाँ पर इनका सही आंसर हो जाएगा। फिर है छठवां अंतर्राष्ट्रीय लघु फिल्म महोत्सव 2023, ये कहाँ पर आयोजित हुआ है? तो देखिए अगर हम बात करें छठवां अंतर्राष्ट्रीय लघु फिल्म महोत्सव, तो इसका आयोजन ये हुआ है वाराणसी में, ऑप्शन नंबर ए ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर है महापरिनिर्वाण दिवस 2023, यानी कि जो संविधान के जनक कहे जाते हैं बाबा साहेब अंबेडकर, इनकी सड़सठवीं पुण्यतिथि कब मनाई गई है? तो ये मनाई गई है 6 दिसंबर 2023 को, ऑप्शन नंबर जो डी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए महापरिनिर्वाण दिवस भारतीय संविधान के जनक कहे जाने वाले डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की पुण्यतिथि के रूप में मनाया जाता है। फिर है पूर्व मिस्टर यूनिवर्स बॉडी बिल्डर जो कि है शॉन डेविस, इनका निधन हो गया है। ये किस देश से संबंधित है? तो देखिए अगर हम बात करें पूर्व mister universe body builder Sean Davis की, इनका निधन हो गया। इनका संबंध था इंग्लैंड से, ऑप्शन नंबर ए। तो देखिए उन्नीस सौ छियानवे में प्रतिष्ठित मिस्टर यूनिवर्स खिताब जीतने वाले शॉन डेविस ने डायनासोर उपनाम से जाना जाता था। अगला क्वेश्चन है आपका, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ को किस विश्वविद्यालय के पदेन चांसलर के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त हुए हैं कहाँ से? पौंडीचेरी विश्वविद्यालय के। ऑप्शन नंबर जो ए है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा।
फिर है, किस देश ने दुनिया के सबसे बड़े प्रायोगिक परमाणु fusion reactor J T sixty S A का अनावरण किया है? तो ये किया है जापान ने। ऑप्शन नंबर जो डी है ये आपको यहाँ पर याद रखना है। तो देखिए इसे यूरोपीय यूनियन और जापान ने मिलकर बनाया है। J T sixty S A नामक यह विशाल मशीन टोक्यो के उत्तर में नाका में एक हैंगर में स्थापित की गई है। तो देखिए J T sixty S एक छः मंजिला ऊंचा टोमा, टोकामक 200 मिलियन यानी कि 20 करोड़ डिग्री सेल्सियस तक गर्म किए जाने किए गए प्लाज्मा को रखे और नियंत्रित करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिसंबर 2023 में शिवाजी महाराज की प्रतिमा का अनावरण ये कहाँ किया है? तो ये अनावरण हुआ है कहाँ पर? राजकोट किला जो कि महाराष्ट्र में है। तो ऑप्शन नंबर ए ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर प्रधानमंत्री जी ने भारत के पहले दुर्लभ पृथ्वी स्थायी चुंबक संयंत्र का उद्घाटन कहाँ किया है? तो ये किया है आंध्र प्रदेश जो कि आपका विशाखापत्तनम में किया है। ऑप्शन नंबर जो ए है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। अब यहाँ पर स्थायी चुंबक एक शब्द है, तो आप स्थायी चुंबक के बारे में जानेंगे कि स्थायी चुंबक ये क्या होता है। तो स्थायी चुंबक एक प्रकार का चुंबक है जो किसी बाहरी शक्ति स्रोत की आवश्यकता के बिना चुंबकीय क्षेत्र को बना सकता है। इसे स्थायी इसलिए कहा जाता है क्योंकि एक बार चुंबकित होने के बाद में यह लंबे समय तक अपना जो चुंबकत्व है यानी कि जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी है इसको बनाए रखता है। अगला क्वेश्चन है, दिनेश फडनीस का निधन हो गया, वह कौन थे? तो ये चेहरा काफ़ी फेमस है, आपने बहुत ज़रूर देखा होगा। अगर आप बचपन में सीआईडी के शौकीन थे तो उसमें फ्रेडरिक जो थे वो यही थे, तो इन्हीं का निधन हो गया है। और ये कौन थे? मशहूर शो सीआईडी में एक्टर। अगला क्वेश्चन है आपका, किस राज्य में हैताई अम्मन उत्सव का आयोजन किया गया है? तो देखिए हैताई अम्मन उत्सव का आयोजन ये हुआ है तमिलनाडु में। ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए प्रतिवर्ष तमिलनाडु के नीलगिरी जिले में बड़ागा समुदाय के हजारों लोग सबसे बड़े त्यौहार जो कि हैताई अम्मन में भाग लेते हैं। इस अवसर पर देवी हताई अम्मा को सम्मान देते हैं और देवी हताई अम्मान के बारे में वहाँ के जो लोग हैं उनका ये मानना है कि हर वर्ष जो है उनकी रक्षा और उपकार करती है ये देवी, जो कि है देवी हेताई अम्मन, और इसीलिए वहाँ के लोग यानी कि तमिलनाडु के लोग ये मनाते हैं हेताई अम्मन उत्सव। फिर है ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने वर्ष 2023 के लिए किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है? तो ये वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है रिस्क को। ऑप्शन नंबर जो बी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए यह शब्द जनरेशन जेड जेड द्वारा आमतौर पर इस्तेमाल किए जाने वाला एक इंटरनेट स्लैंग है जिसका अर्थ किसी की शैली आकर्षण या आकर्षण के माध्यम से किसी अन्य व्यक्ति को आकर्षित करने की क्षमता से संबंधित यहाँ पर है। ठीक है, फिर है संयुक्त राष्ट्र जलवायु शिखर सम्मेलन यानी कि कॉप 28 में किस राज्य सरकार की तरफ से चलाए जा रहे जल जीवन हरियाली अभियान को अंतर्राष्ट्रीय मान्यता मिली है? तो ये मिली है किसके द्वारा चलाए गए प्रोग्राम को? तो ये है बिहार का, ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए, दुबई में 28वें जलवायु शिखर सम्मेलन के दौरान बिहार को जल जीवन हरियाली अभियान के लिए सम्मानित किया गया है और बिहार के मुख्यमंत्री रहे नीतीश कुमार ने 26/10/2019 में जल जीवन हरियाली अभियान को शुरू किया था, जिसके अंतर्गत राज्य में पेड़ों को लगाने के लिए छोटे तालाब और कुओं को बनाने का लक्ष्य रखा गया था। फिर है एनसीआरबी की रिपोर्ट के अनुसार लगातार तीसरे वर्ष भारत का सबसे सुरक्षित शहर कौन सा बना है? तो ये बना है कोलकाता, ऑप्शन नंबर डी। अगर हम बात करें टॉप थ्री शहरों की तो पहले पे है कोलकाता, फिर है पुणे और एक है आपका हैदराबाद। अगला क्वेश्चन है, भारतीय स्पेस एजेंसी जो कि है इसरो, खुफिया क्षमता को बढ़ावा देने के लिए पाँच सालों में कितने उपग्रह को लॉन्च करेगा? तो ये करेगा टोटल पचास उपग्रह को लॉन्च, यानी कि जो इसरो है भारत की space agency, Indian space research organisation, ये खुफिया क्षमता को बढ़ावा देने के लिए पाँच सालों में पचास उपग्रह को लॉन्च करेगा। ऑप्शन नंबर ए ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए, इसरो अगले पाँच वर्षों में महत्वपूर्ण स्थानिक खुफिया जानकारी एकत्र करने के लिए पचास उपग्रह लॉन्च करेगा और यह उपग्रह जियो इंटेलिजेंस जुटाने में मदद करेंगे। यहाँ पर नोट करने वाली बात यह है कि इसरो पृथ्वी के अलग-अलग कक्षाओं में उपग्रह को स्थापित करेगा और ये सेना की गतिविधियों और हज़ारों किलोमीटर के क्षेत्र में तस्वीरें इकट्ठा करने में सक्षम होने वाला है। फिर है भौगोलिक सूचना प्रणाली एप्लीकेशन ग्राम मानचित्र, ये किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? तो देखिए, अगर हम बात करें ग्राम मानचित्र तो इसको लॉन्च किया है पंचायती राज मंत्रालय ने। ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए, ये एप्लीकेशन ग्राम पंचायतों को भूस्थानिक तकनीक का प्रयोग करके ग्राम पंचायत स्तर पर योजना बनाने में सुविधा और सहायता प्रदान करती है, ये आपको ध्यान रखना है। फिर है उत्तराखंड वैश्विक निवेश शिखर सम्मेलन 2023 का उद्घाटन किसने किया है? तो ये उद्घाटन किया है नरेंद्र मोदी जी ने, ऑप्शन नंबर सी। और ये शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो जो आपने F R I forest research institute इसका नाम सुना होगा, जो कि आपका उत्तराखंड के देहरादून में है, वहीं पर इस समिट को आयोजित किया गया था। ध्यान रहेगा किसने किया है ये, ये किया है नरेंद्र मोदी जी ने, ऑप्शन नंबर सी। थीम थी इसकी पीस टू प्रोस्पेरिटी, यानी कि शांति से समृद्धि। फिर है भारत का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई स्कूल जो कि है शांतिगिरी विद्या भवन, ये कहाँ पर खुला है? तो ये खिला खुला है आपका केरल में। केरल में कहाँ पर? तिरुवनंतपुरम में, ऑप्शन नंबर सी।
तो देखिए, इसका उद्घाटन पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किया था और यह स्कूल एआई लर्निंग अमेरिका और लर्निंग इंजन अमेरिका और वैश्विक ई स्कूल को सहयोग के सहयोग से यहाँ पर शुरू हुआ है। एआई स्कूल क्या है? तो भारत के पहले एआई स्कूल जो कि मैंने आपको बताया केरल में है, कहाँ पर? तिरुवनंतपुरम में। तो वहाँ पर बच्चों को पढ़ाने में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद ली जाएगी, ये आप ध्यान रखेंगे। फिर है सऊदी अरब के जद्दा में आयोजित Red Sea International Film Festival 2023 में किस भारतीय अभिनेता को फिल्मों में उनके योगदान के लिए सम्मानित किया है? तो ये है Ranveer Singh, option number C. किस बैंक ने एसबीआई पेंशन फंड की 20 फीसदी हिस्सेदारी का 229.52 करोड़ रुपए में अधिग्रहण किया है? तो ये है आपका भारतीय state bank, option number C. फिर रेलवे सुरक्षा बल सेवा यानी कि आरपीएफएस ने बच्चों को तस्करी से बचाने के लिए कौन सा ऑपरेशन शुरू किया है? तो ये है आपका ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते, ऑप्शन नंबर डी। आरपीएफएस की बात करें यानी कि रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स सर्विसेज की स्थापना इसकी हुई थी अट्ठारह में, मुख्यालय है नई दिल्ली में और महानिदेशक तो ये है मनोज यादव। फिर अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस 2023 ये कब मनाया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस तो ये मनाया गया है कब? तो ये मना है आपका 9 दिसंबर को, ऑप्शन नंबर ए। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य क्या रहता है? भ्रष्टाचार के विरुद्ध जागरूकता फैलाना और थीम है इसकी U N C A C at twenty uniting the world against the corruption. फिर है COP twenty eight world climate action summit के दौरान leadership group for industry transition 2.0 portal ये किसने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है दो देशों ने मिलकर, जो कि है स्वीडन और भारत। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए लीड इट 2.0 पोर्टल का उपयोग या फिर आपके उद्देश्य ये ग्लोबल साउथ को क्लाइमेट चेंज की चुनौती से निजात दिलाना है। शुरुआत इसकी हुई थी 2019 में, जिसमें 18 देश और 20 कंपनियां जुड़ी हैं। अगला क्वेश्चन है आपका इक्यानवे इंटरपोल महासभा 2023 ये कहाँ पर हुई है? तो ये हुई है वियना ऑस्ट्रिया में, ऑप्शन नंबर सी। इंटरपोल की बात अगर हम करें तो इसकी फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी स्थापना हुई थी 1923 में, मुख्यालय है लियोन फ्रांस में और अध्यक्ष तो यह है अहमद नासर अल रईसी और सदस्य देश की बात करें तो ये है एक सौ पिचानवे। फिर है विश्व रेडियो संचार सम्मेलन 2023 कहाँ पर हुआ है? तो अगर हम बात करें विश्व रेडियो संचार सम्मेलन 2023 तो ये हुआ है आपका दुबई, जो कि यूनाइटेड अरब अमीरात की बात यहाँ पर हो रही है। ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए वैश्विक विश्व रेडियो संचार सम्मेलन हर साल मतलब हर चार वर्ष में अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ आयोजित करता है, ताकि रेडियो फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम और भूस्थिर उपग्रह तथा गैर भूस्थिर उपग्रह कक्षा के लिए वैश्विक उपयोग को संशोधित किया जा सके। अब भूस्थिर उपग्रह ये कितने किलोमीटर पर होते हैं ये आप मुझे बताओगे कमेंट सेक्शन में।
फिर है सिपरी की विश्व की शीर्ष सौ हथियार उत्पादक कंपनियों की सूची 2022 में भारत की कम, किन कंपनियों को शामिल किया गया है? तो इसमें शामिल किए गए हैं तीनों को, यानी कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स और साथ ही में मंझगांव डॉकशिप बिल्डर्स को यहाँ पर शामिल किया गया है। ऑप्शन नंबर जो डी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए हथियारों की बिक्री में 3.4 बिलियन डॉलर के साथ में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स इकतालीसवें स्थान पर है। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स 1.9 बिलियन हथियारों डॉलर के हथियारों के साथ में तिरसठवें स्थान पर है और मंझगांव जो है वो एट्टी नाइन्थवें स्थान पर है। अमेरिका की जो लॉकहीड मार्टिन कंपनी है वो 59 बिलियन डॉलर के साथ में पहले स्थान पर इस सूची में रही है। फिर है भारत में पहली बार पुरुष वॉलीबॉल क्लब विश्व चैंपियनशिप 2023 का आयोजन ये कहाँ पर हुआ है? तो ये हुआ है बेंगलुरु में, ऑप्शन नंबर डी। संस्करण की बात करें तो ये था इसका अट्ठारहवां, ये आपको ध्यान रखना है। फिर है पहला एशियाई रेंजर फोरम 2023 ये कहाँ पर हुआ है? तो ये हुआ है गुवाहाटी असम में, सॉरी हाँ गुवाहाटी असम जो कि भारत में है। ऑप्शन नंबर जो सी है ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। यह फोरम विश्व स्तर पर रेंजरों को प्रभावित करने वाले मुद्दों पर सहयोग करने और समाधान प्रदान करने के लिए आयोजित किया गया था। फिर है औपचारिक रूप से अफगानिस्तान में तालिबान सरकार को राजनयिक मान्यता प्रदान करने वाला पहला देश कौन सा बना है? तो ये बना है चाइना, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए चीन ने बीजिंग में तैनात तालिबानी अधिकारियों को अफगानिस्तान के राजदूत के तौर पर मान्यता दे दी है और इसके बाद चीन की अफगानिस्तान एम्बेसी में तालिबानी लोगों ही देश में प्रतिनिधि के तौर पर जाने जाएंगे। यहाँ तक कि अफगानिस्तान के झंडे को तालिबानी झंडा रिप्लेस कर देगा और तालिबान के झंडे को इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ अफगानिस्तान ये कहा जाएगा। फिर मिस्र की रिमोट सेंसिंग उपग्रह मीर M I S R sat two को किस देश ने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है चाइना ने, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए चाइना ने four long march two C rocket से मिस्र के लिए एक रिमोट सेंसिंग उपग्रह इसको जिसका नाम है जिंक वन सैटेलाइट से लॉन्च किया है और ये गोबी रेगिस्तान से लॉन्च किया गया है। उद्देश्य इसका क्या है? कृषि खनिज संशोधनों की खोज, सतही जल पर स्रोतों की पहचान करना। फिर है वर्ष 2023 के लिए sports business leader of the year इससे सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो ये बने हैं जय शाह, ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए बीसीसीआई के सचिव जय शाह को CCI reports sports business awards में sports business leader of the year 2023 से सम्मानित किया गया है। भारतीय खेल प्रशासन में जय शाह यह सम्मान पाने वाले पहले व्यक्ति हैं। जय शाह की बात करें तो वर्तमान में एशियन क्रिकेट काउंसिल के ये अध्यक्ष हैं। फिर है फोर्ब्स की सौ मोस्ट पावरफुल वुमेन की सूची 2023 में किन भारतीय महिलाओं को शामिल किया गया?
तो ये शामिल हुई हैं निर्मला सीतारमन जी, रोशनी नादर मल्होत्रा और साथ ही में सोमा मंडल, यानी कि उपयुक्त तीनों, ऑप्शन नंबर डी। और पहला स्थान पर कौन है? तो ये यूरोपीय आयोग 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 की अध्यक्ष, जिनका नाम है उर्सुला वान डेर लियन, बेल्जियम में, तो ये इनका पहला स्थान है इस सूची में। फिर है भारत ने किस देश को उसके कृषि क्षेत्र में आधुनिकीकरण के लिए 25 करोड़ डॉलर का ऋण देने की घोषणा की है? तो ये की है केन्या ने। ऑप्शन नंबर जो बी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर है किस स्पेस एजेंसी के द्वारा फीस्ट सॉफ्टवेयर लॉन्च किया गया है? तो फीस्ट सॉफ्टवेयर लॉन्च किया गया है इसरो ने, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने फीस्ट सॉफ्टवेयर का निर्माण किया है, जिसका उपयोग है रॉकेट, विमान, उपग्रह, भवन आदि सहित विभिन्न प्रकार की संरचनाओं का परिमित तत्व विश्लेषण करने के लिए किया जाएगा। इसरो की बात कर लेते हैं, मुख्यालय है इसका बेंगलुरु में और स्थापना हुई थी 1969 में और वर्तमान में जो इसके अध्यक्ष है वो है एस सोमनाथ। और इसरो को अभी क्या मिला था, एक अवार्ड मिला था, लीफ एरिक्सन लूनर प्राइज। अगला क्वेश्चन है, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2024 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो भारत का स्थान है इसमें सातवां, ऑप्शन नंबर ए। तो दुबई में आयोजित वैश्विक जलवायु वार्ता कॉप 28 के दौरान जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक जारी किया गया और इस सूची में जो है भारत ये पहले स्थान पर तो नहीं बल्कि किस स्थान पर है, सातवें स्थान पर है। और ये ध्यान रखेंगे पहले स्थान पर कोई भी नहीं है, ठीक है। तो भारत पिछली बार कौन से स्थान पर था, आठवें, और इस बार वो आ चुका है एक स्थान ऊपर, जो कि आपका सातवां स्थान। जारी करता कौन है, German Watch, New Climate Institute और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क इंटरनेशनल। फिर छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री ये बने हैं Vishnudev Sai, option number D. ये भारतीय जनता पार्टी से या छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री चुना गया है। छत्तीसगढ़ की बात कर लेते हैं, राजधानी है नया रायपुर, स्थापना हुई थी 2000 में 1 नवंबर को। मुख्यमंत्री है विष्णुदेव साय जो कि बीजेपी पार्टी से हैं और राज्यपाल है विश्वभूषण हरिचंद्र। इसके अलावा देखिए हमारी पीडीएफ है, आप इनको परचेज कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। आप हमारी वेबसाइट को विजिट कीजिएगा, यहाँ पर आपको स्टडी से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट पीडीएफ जो है वो देखने के लिए मिल जाएंगी। इसमें आपका कंपाइलेशन है लास्ट ट्वेल्व मंथ का और इसी के साथ में आपका जो है यहाँ पर आपको मिलेगा Polity का पूरा कलेक्शन, जिसकी हेल्प से आपका पूरा Polity और साथ ही में ये करंट अफेयर यहाँ पर कवर हो जाएगा। तो इन दोनों eBooks को आप परचेज़ कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, वहाँ पर जाकर आप सिंपल इनको परचेज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप डायरेक्टली हमारी वेबसाइट को विजिट कीजिए, यहाँ पर भी आपको इन सभी पीडीएफ के लिंक्स जो है आसानी से मिल जाएंगे। फिर युवाओं को पर्यावरण पहल में सशक्त बनाने के लिए भारत ने किस संगठन के साथ मिलकर ग्रीन राइजिंग पहल की शुरुआत की है? तो ये शुरुआत की है यूनिसेफ के साथ मिलकर, ऑप्शन नंबर ए। तो ग्रीन राइजिंग पहल यूनिसेफ की जनरेशन अनलिमिटेड और भारत की पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के बीच में एक सहयोगात्मक प्रयास है, जिसका उद्देश्य युवाओं को जमीनी स्तर पर प्रभावशाली पर्यावरणीय कार्यों में शामिल करना।
अगला क्वेश्चन है आपका, संयुक्त राष्ट्र ग्लोबल क्लाइमेट एक्शन अवार्ड्स 2023 किसने जीता है? तो यह अवार्ड जीता है मिशेल जराटे फोलोमिक जो कि मैक्सिको से है और सेबेस्टियन मवोरा जो कि केन्या से हैं। तो उपयुक्त दोनों यहाँ पर इसका सही आंसर हो जाएगा। पुरस्कार किस लिए मिला है? तो ये मिला है पर्यावरण वकालत के प्रति समर्पण और प्रतिबद्धता के लिए। फिर है भारतीय मूल के किस व्यक्ति को ब्रिटिश ब्रॉडकास्ट कॉरपोरेशन यानी कि बीबीसी का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है किसको? समीर शाह को, ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए बीबीसी की बात कर लेते हैं जिसकी स्थापना हुई थी 1922 में और मुख्यालय इसका यूनाइटेड किंगडम में है। अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय मूल की किस महिला उपन्यासकार को सिंगापुर के सर्वोच्च कला पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित हुई है Meera Chand, option number C. तो मीरा चंद को ये पुरस्कार कलात्मक उत्कृष्टता और देश की कला और संस्कृति परिदृश्य को समृद्ध बनाने में उनके योगदान के लिए प्रदान किया गया है। फिर है भारत के गाँव का पहला सांस्कृतिक सर्वेक्षण मेरा गाँव मेरी धरोहर किस मंत्रालय ने शुरू किया है? तो ये शुरू किया संस्कृति मंत्रालय ने, ऑप्शन नंबर डी। तो देखिए संस्कृति मंत्रालय ने गाँव की विरासत का दस्तावेजीकरण करने के लिए मेरा गाँव मेरी धरोहर परियोजना का अनावरण किया है। फिर इंडियन ऑयल के अगले निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो ये नियुक्त किया गया है रश्मि गोविल को, ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए रश्मि गोविल सार्वजनिक क्षेत्र की इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की नई निदेशक होंगी। गोविल जो है रंजन कुमार महापात्रा का स्थान लेंगी, ध्यान रखेंगे। इसके मुख्यालय है नई दिल्ली में और स्थापना की गई की गई थी 1959 में। फिर एक किस देश की लाकाडोंग हल्दी को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो ये है मेघालय की, ऑप्शन नंबर सी। फिर एक किस प्रौद्योगिकी कंपनी ने अपना एआई मॉडल जेमिनी ये लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है गूगल ने, ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए जेमिनी एआई को यूज़र्स और उसकी ज़रूरत के आधार पर तीन वेरिएंट्स में उपलब्ध कराया जाएगा। पहला अल्ट्रा होगा जो हाई कॉम्प्लेक्स टास्क कंप्लीट कर सकेगा। इसके अलावा प्रो और नैनो है जो शुरुआत में ही अंग्रेजी भाषा में उपलब्ध किया जाएगा और 170 से अधिक देशों में इसको यूज किया जा सकेगा। फिर है फोर्ब्स के द्वारा जारी 100 सबसे ताकतवर महिलाओं के लिस्ट में पहले स्थान पर कौन है? तो मैं बता चुकी हूँ उर्सुला वॉन डेर, ये है पहले स्थान पर और ये यूरोपियन आयोग की प्रमुख है। और वहीं अगर हम बात करें तो वहीं अगर हम बात करें भारत में तो सबसे ताकतवर महिलाओं की सूची में निर्मला सीतारमन जी को जो स्थान मिला है वो मिला है कौन सा? बत्तीसवां, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है आपका, विश्व किस भारतीय अभिनेत्री को हुंडई इंडिया मोटर्स ने लिमिटेड ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो ये बनी है कौन? Deepika Padukone, option number A. फिर है Zeba and accidental super hero नामक जो उपन्यास है, ये पहला उपन्यास है किस अभिनेत्री का है? तो ये है हुमा कुरैशी का, ऑप्शन नंबर बी।
आईबीए जूनियर विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो ये जीते हैं सत्रह मेडल, ऑप्शन नंबर डी। तो आईबीए जूनियर विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 में भारतीय दल ने तीन स्वर्ण, नौ रजत और पाँच कांस्य पदक जीतकर कुल सत्रह मेडल जो है अपने नाम किए हैं। आयोजन स्थल की बात करें तो ये हुआ था येरेवन, जो कि कहाँ पर है? अर्मेनिया में। अगला क्वेश्चन है आपका, स्वच्छ भारत मिशन गोवर्धन बायोगैस सम्मेलन का आयोजन ये कहाँ पर हुआ है? तो ये हुआ है नई दिल्ली में, ऑप्शन नंबर ए। यह सम्मेलन संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन के सहयोग से आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा संयुक्त रूप से हुआ है। उद्देश्य क्या है इसका? संपीड़ित बायोगैस संयंत्र स्थापित करने के लिए एक मजबूत पारिस्थितिकी तंत्र को निर्माण करना। फिर है भारत का पहला बुलेट ट्रेन स्टेशन कहाँ बनकर तैयार हुआ है? तो ये हुआ है आपका अहमदाबाद में, ऑप्शन नंबर ए। इसकी जो स्पीड है ना वो आपको ध्यान रखनी है 350 किलोमीटर प्रति घंटा, और ये किसकी मदद से हुआ है? जापान से। और ये पहली बुलेट ट्रेन है जो कि अहमदाबाद से लेकर मुंबई के बीच में चलेगी। फिर है विश्व के सबसे लोकप्रिय नेताओं की सूची में छिहत्तर प्रतिशत के अनुमोदन के साथ पर टॉप पर, तो ये रहे हैं हमारे देश के प्रधानमंत्री जो कि Narendra Modi ji, option number C. फिर है आरबीआई ने मौद्रिक नीति की बैठक के दौरान unified payments mode transaction limit एक लाख से बढ़ाकर कितनी कर दी है? तो ये कर दी है पाँच लाख रुपए, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, और अगर हम बात करें एनपीसीआई की तो इसने यूपीआई को लॉन्च किया था साल 2016 में 11 अप्रैल को। फिर कॉप 28 शिखर सम्मेलन में किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान को ग्रीन यूनिवर्सिटी अवार्ड से सम्मानित किया है? तो यह IIT Mandi, option number C. तो यह अवार्ड संस्थान को पर्यावरण संरक्षण के संबंध में किए जा रहे कामों और प्रयासों के लिए दिया गया है। आईआईटी मंडी की तरफ से यह पुरस्कार दीपक स्वामी को प्रदान किया गया है। फिर है आपका अगला क्वेश्चन, विश्व मानवाधिकार दिवस ये हम कब मनाते हैं? तो विश्व मानवाधिकार दिवस ये हम मनाते हैं 10 दिसंबर को, ऑप्शन नंबर ए। इसकी थीम आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है जो कि है freedom, equality and justice for all. फिर वर्ष 2023 में पर्यावरण पर्यटन के लिए किस राज्य ने सेंचुरी एशिया अवार्ड ये जीता है? तो सेंचुरी एशिया अवार्ड ये जीता है किसने? मध्य प्रदेश ने, ऑप्शन नंबर बी। तो मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड को top tigers world life tourism awards में सर्वश्रेष्ठ सतत वन्यजीव पर्यटन सेवा राज्य the best sustainable wild life tourism state के लिए सेंचुरी एशिया अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है आपका, सामवेदा ऑफ न्यू इंडिया नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया है? तो ये पुस्तक का विमोचन किया है रामनाथ कोविंद जो कि पूर्व राष्ट्रपति हैं, ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा।
फिर नागरिक उड्डयन दिवस ये हम कब मनाते हैं? तो नागरिक उड्डयन दिवस ये हम मनाते हैं सात दिसंबर को, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए, इस दिवस को मनाने का उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय हवाई यात्रा के महत्व को रेखांकित करने और दुनिया के सामाजिक और आर्थिक विकास में विमानन के महत्व के प्रति लोगों को जागरूक करना है। थीम इसकी क्या है? तो थीम है वैश्विक विमानन विकास के लिए उन्नत नवाचार, यानी कि advancing innovation for global aviation development. फिर है अगला क्वेश्चन आपके लिए, रेलवे के सर्वोच्च पुरस्कार अति विशिष्ट रेल सेवा अवार्ड 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो ये सम्मानित किया गया प्रशस्ति श्रीवास्तव को, ऑप्शन नंबर डी। तो प्रशस्ति श्रीवास्तव उत्तर मध्य रेलवे के आगरा मंडल में वाणिज्यिक प्रबंधक के पद पर हैं। प्रशस्ति श्रीवास्तव के पायलट प्रोजेक्ट से मालगाड़ी के संचालन में समय की बचत के साथ ही वैगन से माल लोड करने और उतारने के लिए कन्वेयर बेल्ट पर बेहतरीन कार्य किया गया है, जिसके लिए उत्तर रेलवे ने इनको जो है मतलब रेलवे ने इनके कार्य के लिए इनको पुरस्कृत किया गया है। अगला क्वेश्चन है आपका, जूनियर महमूद के नाम से प्रसिद्ध थे, इनका निधन हो गया, वह कौन थे? तो ये थे बेसिकली कौन, एक Bollywood actor, option number B. फिर है संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन कॉप ट्वेंटी नाइन, ये कहाँ पर होगी? तो ये होगी आपकी बाकू अजरबैजान में, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है आपका, किस देश ने विश्व के पहले चौथी पीढ़ी के परमाणु ऊर्जा संयंत्र शिदाओ बे का अनावरण किया है? तो ये किया है चाइना ने, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए, यह चीन के पूर्वी शेडोंग प्रांत में स्थित है। यह अगली पीढ़ी के गैस कूल्ड परमाणु रिएक्टर के युग की शुरुआत का प्रतीक है। इसकी शुरुआत हुई थी साल 2012 में। राजस्थान के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो ये बने हैं Bhajan Lal Sharma, option number D. राजधानी क्या है राजस्थान की? तो ये है जयपुर और गवर्नर तो यह कलराज मिश्र। पोलैंड के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो पोलैंड के नए प्रधानमंत्री ये बने हैं Donald Tusk, option number A. Poland की बात करें, यूरोप महाद्वीप में स्थित है, राजधानी है वार्सा, राष्ट्रपति है यहाँ के कौन? आंद्रेस टूडा और मुद्रा है यहाँ की पोलिश ज़लॉटी। फिर है महिला स्वयं सहायता ग्रुप को सशक्त बनाने के लिए प्रधानमंत्री जी ने किस योजना की शुरुआत की है? तो ये है नमो ड्रोन दीदी योजना, ऑप्शन नंबर ए। इस योजना के तहत जो है महिलाओं को बेहतर योगदान सुनिश्चित करने के लिए ड्रोन के जरिए खेती को आसान बनाने के लिए पूरे देश में पंद्रह हजार नमो ड्रोन दीदी प्रशिक्षित किए जाएंगे। फिर है विनबैक्स का आयोजन किन दो देशों के बीच हुआ है? तो विनबैक्स हुआ है भारत और वियतनाम के बीच में, ऑप्शन नंबर बी। आयोजन स्थल था इसका हनोई में और संस्करण था इसका चौथा। अगला क्वेश्चन है आपका, किस राज्य सरकार ने ड्रोन मिशन स्थापित करने की मंजूरी दी है? तो यह है महाराष्ट्र सरकार, ऑप्शन नंबर ए। तो महाराष्ट्र सरकार ने ड्रोन मिशन स्थापित करने की मंजूरी दी है और इस मिशन में सुरक्षा निगरानी आपदा के तहत जो है बचाव कार्य दूर दराज के इलाकों में दवाइयाँ और टीके पहुँचाने, बुनियादी ढांचा परियोजनाओं और यातायात प्रबंधन की निगरानी के लिए किए जाएंगे। नोट करने वाली बात यहाँ पर यह है कि इस मिशन से महाराष्ट्र वैश्विक स्तर पर ड्रोन का प्रमुख केंद्र बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, सियाचिन ग्लेशियर पर महिला मेडिकल ऑफिसर के रूप में पहली महिला किसे तैनात किया है? तो ये है कौन? Fatima Wasim, option number B. फिर वर्ष 2023 में इटली के सर्वोच्च सम्मानों में से एक द ऑर्डर ऑफ मेरिट से किसे सम्मानित किया गया है? तो यह अभिनेता है कौन? Kabir Bedi, option number B. तो इटली सरकार सरकार का ये अवार्ड उन्हें प्रदान किया जाता है जिन्होंने इतालवी समाज और उससे परे उत्कृष्ट उपलब्धियों और योगदान के माध्यम से खुद को प्रतिष्ठित किया हो। किस देश ने दुनिया की सबसे गहरी अंडरग्राउंड प्रयोगशाला बनाई है? तो ये बनाई है चाइना ने, ऑप्शन नंबर बी। तो यह लैब चीन के सिचुआन प्रांत में बनाई गई है और इस लैब की गहराई है 1.5 मील और इससे पहले इटली की ग्रेन सेशो नेशनल लेबोरेटरी दुनिया की सबसे गहरी अंडरग्राउंड लेबोरेटरी थी। और इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है डार्क मैटर के बारे में स्टडी करने के बारे में बेसिकली लेबोरेटरी को बनाया गया है। कलबुर्गी ओपन टेनिस टूर्नामेंट किस पुरुष ने जीता है? तो ये जीता है किसने? नाम है इनका Ram Kumar Ramanathan, option number A. कहाँ पर हुआ था? तो कलबुर्गी में हुआ था, जो कि आपका कहाँ पर है? कर्नाटक में है। फिर है उत्तर प्रदेश के अयोध्या में महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो ये किया नरेंद्र मोदी जी ने, ऑप्शन नंबर ए। वैश्विक स्टार्टअप फंडिंग इंडेक्स 2023 में भारत किस स्थान पर है? तो भारत का स्थान है चौथा, ऑप्शन नंबर सी। वहीं अगर हम बात करें टॉप थ्री कंट्रीज तो यह अमेरिका, ब्रिटेन और चाइना है। जारी करता तो यह ट्रैक्सन। फिर है दुनिया का सबसे बड़ा अफीम उत्पादक देश, तो ये बना है म्यांमार, ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए दिसंबर 2023 के आंकड़ों के अनुसार अफीम बनाने में तालिबान शासित अफगानिस्तान को पछाड़कर म्यांमार दुनिया का सबसे बड़ा अफीम उत्पादक देश बन गया है। संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट के अनुसार म्यांमार ने इस साल दस अस्सी मीट्रिक टन अफीम का उत्पादन किया है। फिर राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस ही हम कब मनाते हैं? तो संरक्षण दिवस ही हम मनाते हैं चौदह दिसंबर को, ऑप्शन नंबर डी। तो यह दिवस बेसिकली लोगों को ग्लोबल वार्मिंग और जलवायु परिवर्तन के बारे में जागरूक करने पर केंद्रित है तथा ऊर्जा संसाधन को बचाने के प्रयासों को बढ़ावा देता है। अगला क्वेश्चन है आपका, किस देश के अरशद शफीक ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो ये है पाकिस्तान के, ऑप्शन नंबर ए। राजस्थान के नए उप मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो ये हैं प्रेमचंद्र बैरवा और दिया कुमारी, ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। राजस्थान विधानसभा का अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो ये चुने गए हैं वासुदेव वाश देवनानी, ऑप्शन नंबर ए।
हैदराबाद शहर का नया पुलिस आयुक्त किसे नियुक्त किया है? तो ये हुए हैं K Srinivas Reddy, option number D. फिर है गृह मंत्रालय ने किस राज्य में मैतेई चरमपंथी संगठनों को गैरकानूनी संगठन घोषित किया है? तो ये है आपका मणिपुर में, ऑप्शन नंबर बी। फिर है नोवा भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव जनवरी 2024 में कहाँ पर हुआ है? तो ये हुआ है फरीदाबाद में, ऑप्शन नंबर डी। मतलब किया जाएगा, हालांकि 17 से 20 जनवरी तक होने वाला है फरीदाबाद, जो कि हरियाणा में है, और ये भारत का मेगा विज्ञान मेला है। विषय है इसका अमृतकाल में विज्ञान और प्रौद्योगिकी सार्वजनिक लोक समर्पण, यानी कि science and technology public outreach in Amrit Kaal. फिर है हाल ही में किस देश के कप्तान बाबर आजम ने सभी प्रारूपों की कप्तानी से इस्तीफा दे दिया है? तो यह है पाकिस्तान के, ऑप्शन नंबर जो सी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। अब इन्होंने तो अपना इस्तीफा दे दिया, उसके बाद जो शाहीन शाह, शाहीन शाह है अफरीदी, ये पाकिस्तान में बाबर आजम की कप्तानी छोड़ने के बाद टी ट्वेंटी के कप्तान होंगे, वहीं शान मसूद ये टेस्ट कप्तान होने वाले हैं। फिर है आपका अगला क्वेश्चन, किस देश ने दुनिया का सबसे फास्ट इंटरनेट लॉन्च किया है? तो ये है चाइना, ऑप्शन नंबर सी। यह इंटरनेट कनेक्शन 1.2 टेराबाइट प्रति सेकंड स्पीड दे रहा है। साउथ चाइना मॉनिटरिंग पोस्ट की माने तो चीन ने दुनिया का सबसे तेज इंटरनेट लॉन्च किया, जिसके साथ 1.2 टेराबाइट पर सेकंड की स्पीड यहाँ पर दी जा रही है। चाइना की बात कर लेते हैं, राजधानी है बीजिंग, मुद्रा है रेनमिनबी और राष्ट्रपति तो यह सी जिनपिंग। फिर है वर्ल्ड फिलोसफी डे, ये हम कब मनाते हैं? तो हर साल ये हम मनाते हैं 16 नवंबर को। सॉरी, ये वैसे तो हर साल देखिए, हर साल नवंबर के तीसरे गुरुवार को होता है और इस बार ये दिन पड़ता है कौन सा तारीख को? 16 नवंबर को। अगला क्वेश्चन है आपका, इसकी थीम आप ध्यान रखेंगे, बहुसांस्कृतिक विश्व में दार्शनिक प्रतिबिंब, यानी कि philosophical reflection in a multicultural world. शक्ति नीति किस क्षेत्र से संबंधित है? तो यह कोयला मंत्रालय, ऑप्शन नंबर ए। फिर है किस सरकार ने ग्रीन हाइड्रोजन नीति लागू करने की घोषणा की है? तो ये की है उत्तर प्रदेश ने, ऑप्शन नंबर डी। तो देखिए ग्लोबल वार्मिंग और जलवायु परिवर्तन के खतरों को देखते हुए उत्तर प्रदेश सरकार योगी आदित्यनाथ जी ने स्वच्छ और हरित ऊर्जा उत्पादन स्रोतों को बढ़ावा देने के लिए ग्रीन हाइड्रोजन नीति लागू करने की घोषणा की है और स्वच्छ ऊर्जा होने के कारण नेट जीरो के लक्ष्य को हासिल किया जा सकेगा। उत्तर प्रदेश की बात कर लेते हैं, राजधानी है लखनऊ, मुख्यमंत्री है योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल है आनंदीबेन पटेल। अब देखिए ये हो चुके हैं हंड्रेड क्वेश्चन कंप्लीट। अब आता है आपका टेस्ट, जिसका आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में। तो पहला है मंगल ग्रह पर संचालित करने वाली पहली भारतीय कौन बनी है, इसका आंसर आप मुझे बताओगे। और फिर आपका अगला क्वेश्चन आएगा कि किस राज्य में हैताई अम्मन उत्सव का आयोजन किया गया है, इसका भी आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। इसके अलावा पीडीएफ ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ, उनको आप परचेज कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज के लिए इतना ही है। Thank you so much, have a good दिन, wish you all the very best for your exams.